हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में semester 3 को लेके। अगर मैं बात करूं तो मुझे बड़ी टेंशन हो रही है कि semester 3 वाले बच्चे पढ़ क्यों नहीं रहे। semester 3 में आपके कोर सब्जेक्ट में सबसे पहले आता है financial management, दूसरे नंबर पे आता है आपका प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, और तीसरे नंबर पे आपका जो भी ऑनर्स का बच्चा है तो बिजनेस मैथ्स और प्रोग्राम का बच्चा है तो बिजनेस स्टैट्स। काफी सारे स्टूडेंट, अगर मैं आपके टाइम बताऊं तो देखो नवंबर में आपके पास सिर्फ 30 दिन है और दिसंबर में आपके पास 15 दिन है, 45 डेज है। इन 45 डेज में आपको पूरा सिलेबस करना है। अब ना बहुत सारे बच्चों का ये डाउट है, मेरे पास इवन तो लाइव में पढ़ते हैं, लाइव में जो ज्वाइन होते रहते हैं उसका भी, और यूट्यूब पे भी बहुत सारे बच्चे इधर उधर इधर उधर कर रहे हैं। तो मैं एक चीज आपको क्लियरिटी और श्योरिटी के साथ बता दूं कि आपको किस हिसाब से पढ़ना है और किस हिसाब से आपके अच्छे marks आएंगे, ये चीज सुन लो। इसके अलावा दूसरा कोई इलाज नहीं है, आप जितना मर्जी अपना दिमाग लगा लो। तो आपको जो पढ़ना है ना, वो पढ़ना है आपको, एक तो बुक लेना है, खरीदना पड़ेगा भाई बुक, और इसके साथ साथ आपको 10 ईयर लेना है। 10 ईयर आपको शिवदास का लेना है। ऐसा नहीं है कि इस 10 ईयर को मैंने राइट किया है, मैंने सारी चीजें कंटेंट लिखा इसलिए नहीं बोल रहा, इसके अंदर बहुत सारी चीजें ऐसे डाली हुई बिल्कुल सिस्टमेटिक है शिवदास का। जिन बच्चे, जो बच्चे दूर रहते हैं, चाहे आसपास नहीं रहते, वो शिवदास के वेबसाइट पे भी जा सकते हैं। बाकी मैं नंबर भी दे देता हूं जो आप कॉल कर सकते हो इनको मॉर्निंग में 10 ओ क्लॉक। इनका नाम है ग्रीस जी, जो वहां पे सेल्स हेड हैं। 701147 630, ये नंबर है उनका जिनसे आप कनेक्ट कर सकते हैं थ्रू Whats APP या फिर थ्रू कॉलिंग। बुक कौन सा लेना है सर? आरपी रस्तोगी लेना है। अब आपके पास बचे हैं सिर्फ 45 दिन। उसी 45 दिन को मद्देनजर रखते हुए आज की वीडियो में आगे टू बी कंटिन्यू करने वाला हूं कि कैसे 45 दिन में आप सारा का सारा कवर करेंगे। मैं अगर आपके सिलेबस की बात करूं तो हमारा सिलेबस जो है एफएम का financial management, इसके अंदर अगर हम देखें तो अगर मैं चैप्टर आपको बताऊं तो पहला है हमारा बैकग्राउंड, जो कि हमारा 10 नंबर का एग्जाम में आएगा। इसके अंदर दो चैप्टर है, एक ये चैप्टर है जो कि है थ्योरी का, और एक ये चैप्टर है जो मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस है। आपको बहुत सारे आपने वीडियोस, बहुत सारे आपके लेक्चरार प्रोफेसर ने बोला तो ये जरूर है कि आप ऐसे पढ़ ले, लेकिन ये नहीं बोला कि आप कौन सा चैप्टर पहले पिक करो। वो ये जरूर बताते हैं कि पास होने के लिए ये चैप्टर कर लो, लेकिन मैं पास होने की बात नहीं कर रहा, मैं 100% स्कोर की बात कर रहा हूं इस 45 दिन में।
अगर आप सिंसियरली इसी रूल को फॉलो करेंगे तो आपको वेट नहीं करना पड़ेगा कि कैसे पढ़ना है, उसी के अकॉर्डिंग आपका होगा। पहले यूनिट को आप बिल्कुल भी हाथ ना लगाएं। दूसरा यूनिट है कैपिटल बस्टिंग 25 नंबर का, स्टार्टिंग में इस यूनिट को भी हाथ ना लगाएं। दोनों में से कोई यूनिट आपको हाथ नहीं लगाना स्टार्टिंग में, इस बात का ध्यान रखिएगा। स्टूडेंट सबसे बड़ी गलती क्या करता है, पहला यूनिट और दूसरे यूनिट तक आते आते सारे ये दोनों यूनिट टफ हैं और इन दोनों यूनिट को करते करते उसका आधा मोराल है वो डाउन हो जाता है। बोलता है यार ये इतना टफ है तो financial management टफ है, होगा नहीं होगा, अगली बार दे देंगे। सबसे पहले अगली बार नहीं आएगा आपकी लाइफ में कभी। अगर अगली बार आपने छोड़ा ना तो अगली बार भी आप डेफिनेटली बोलोगे कि अगली बार देख लेंगे हम। आपको स्टार्ट करना है यूनिट नंबर थ्री से, जिसमें तीस नंबर का है। मैं नंबरिंग कर देता हूं। सबसे पहले आपको जो चैप्टर करना है लीवरेज करना है। इसके बाद दूसरे नंबर पे जो आपको चैप्टर करना है ईबीआईटी ईपीएस एनालिसिस करना है। तीसरे नंबर पे चैप्टर करना है आपको कॉस्ट ऑफ कैपिटल। चौथे नंबर पे चैप्टर करना है वैल्यू ऑफ फर्म। ये हमारा सिलेबस का पार्ट नहीं है, सिलेबस में है तो लेकिन थ्योरेटिकल है। मैं सारा का सारा जो ये इंडेक्स बता रहा हूं आपको as per DU as per book सारे सिलेबस के अकॉर्डिंग बता रहा हूं मैं, इसमें से एक भी आगे पीछे नहीं है। अदर यूनिवर्सिटी वाले बच्चों का कुछ आगे पीछे हो सकता है, मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूं। आप जितने भी वीडियो यूट्यूब पे उठा लीजिए, सिर्फ du के पर्पस के लिए प्रॉपर गाइडेंस बच्चों को मिलती नहीं है। और एसओएल वाले बच्चे तो मान के चलो उनको पता भी नहीं होता, कई बच्चों को तो यही नहीं पता कि भैया डेट शीट आ गई है। मैं सीरियसली कह रहा हूं आपको। तो ये कुछ तीन यूनिट आपको चार नंबर पे ये करना है। पांचवें नंबर पे आपका जो करना है सब्जेक्ट, पांचवें नंबर पे सर, पांचवें नंबर पे आपको उठाना है dividend decision, dividend policy number पांच पे। बहुत आसान चैप्टर है भैया, बहुत आसान चैप्टर है, करोगे तो पता चलेगा। लेकिन अगर पहले चार चैप्टर करोगे ना उसके बाद ये उठाओगे तब होगा, अगर डायरेक्ट इसको उठाए ना कुछ समझ नहीं आएगा। छठे नंबर पे आपको करना है वर्किंग कैपिटल, सातवें नंबर पे करना है ऑपरेटिंग साइकिल। इसके बाद इन सभी चैप्टर को छोड़ देना है सातवें नंबर पे। आठवें नंबर पे हाँ इन्वेंट्री मैनेजमेंट कर सकते हो, बाकी छोड़ दो इसको। ये यूनिट नंबर सिक्स आपके किताब में जरूर गिवन है, लेकिन मैं कहूंगा that is not part of your syllabus, और ये सिलेबस में है नहीं यूनिवर्सिटी के गाइडेंस के हिसाब से, वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटी। जैसे ही ये सात चैप्टर कंप्लीट होगा, now come back to the unit number two, आठवें नंबर पे ये चैप्टर करना है और नौवें नंबर पे ये। इस सीक्वेंस में चलोगे ना आप तो आपका बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएगा। पढ़ने का मैंने क्या तरीका बताया, आप खाली बैठे हो टाइम बीतता जाएगा। मोबाइल फोन के अंदर सबसे बड़ी बीमारी क्या है कि हम कुछ नहीं कर रहे हैं तब भी बहुत बिजी हैं यार, बहुत बिजी हैं। मैं कई बार बिजी हो जाता हूँ, मेरे को दिमाग खराब होता है यार मैंने कोई नोट्स नहीं बनाए, कुछ नहीं करा। हम क्या करते हैं, मोबाइल फोन में चलाया और शॉर्ट्स देखना चालू कर दिया, इस तरीके से करने चालू कर दिया, और वो वक्त इतना ले जाता है ना। एक कसम खा लो या कसम खा लो कि मैं शॉर्ट्स को नहीं देखूंगा, इंस्टाग्राम नहीं चलाऊंगा।
मैं यूट्यूब के ऊपर लगभग बहुत सारे मैंने चैप्टर डाले हुए हैं, ओल्ड भी और न्यू भी। ओल्ड में थोड़े से ओल्डेस्ट पैटर्न से करे हुए, न्यू में थोड़े न्यू पैटर्न, थोड़े इजी पैटर्न से किया हुआ है बस। आप सभी के बच्चों, आप सभी ना लकी हो क्या आपको इतने सारे सोर्सेस अवेलेबल हैं स्टडी करने का। हमारे टाइम पे ये सोर्सेस नहीं थे और बड़ी मुश्किल होती थी। financial management बहुत बड़ा सब्जेक्ट है अपने आप में। तो आप बिल्कुल सोचिए, देखिए आप अगर आगे कोई भी कोर्स करना चाहते हैं, जैसे कि आप एमबीए करना चाहते हैं, आपको वहां पे financial management पढ़ना पड़ेगा। सीए करना चाहते हैं वहां पे financial management पढ़ना पड़ेगा। एमकॉम करना चाहते हैं वहां पे financial management पढ़ना पड़ेगा। Any course doing related to the commerce, you have to study financial management. तो why you are not sincerely study in the BCom? भैया आगे कोई नहीं पढ़ाएगा। मेरे पास भतेरे बहुत बच्चे, जितने बच्चे, हजारों बच्चे ऐसे होते हैं जो पास आउट होते हैं, इनमें से कोई ना कोई कोर्स कर रहे होते हैं। मेरे से बोलते हैं सर एफएम पढ़ा दो। मैं बोलता हूँ भैया bcom वाला कोर्स ले लो, मेरे पास एक्स्ट्रा नहीं पढ़ा पाऊंगा, क्योंकि मैं पहले क्लियर करके बोलता हूँ। जो बच्चा शायद देख भी रहा हो, कोई बच्चा तो जरूर कमेंट करिएगा इस वीडियो में कि मैंने एमबीए भी इसी वीडियो के हेल्प से की थी। तो भैया सीनियर की सबसे बड़ी, पता है क्या, मुझे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है आपकी अपने जूनियर को लेके कि भैया एटलीस्ट गाइड करो बच्चों को, कमेंट तो कर दो कि भाई पढ़ ले, इस हिसाब से ये चीजें होंगी, बताओ तो सही। अभी जो जूनियर बच्चे हैं जो कि अभी अभी स्टार्टिंग में आए हैं, उनको कुछ नहीं पता चल पाता। अब खैर तीसरे सेमेस्टर में मैं आपको सच्चाई बताऊं, अब तो आपको समझ आया कि पढ़ना कैसे है। पहले सेमेस्टर में तो आपके लिए पूरी दुनिया रंगीन थी, पेपर हो गया, अंधकार हो गया। फिर सेकंड सेमेस्टर में कॉर्पोरेट ने वाट लगा दी आप लोगों की कि भैया क्या है ये, ये क्या झमेला है ये। थर्ड सेमेस्टर में तो थोड़ा सीक्वेंसिंग में आए हो, तो अब सीक्वेंस मत बिगाड़ना प्लीज, आप सभी से कहना चाहता हूं सीक्वेंस मत बिगाड़ना। पढ़ने का तरीका मैंने सिंपली बताया कि भैया आपको क्या पढ़ना है, बुक आरपी रस्तोगी और शिवदास का टेन ईयर लीजिए। पहले आपको बुक करना होगा फिर टेन ईयर करना होगा। कुछ बच्चे बोलते हैं मन में है कि सर टेन ईयर से चल जाएगा, नहीं चलेगा सर, बुक का पीडीएफ से चल जाएगा, आपकी वीडियो कर ले इनफ है, नहीं है भैया, आपको खुद भी पढ़ना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ जितना मैं बताऊं उतना पढ़ रहे हो तो इसका मतलब आप बहुत सारी चीजें मिस कर दोगे उसके अंदर। हाँ, जैसे जैसे मैंने बताया उसके अकॉर्डिंग पढ़ोगे तो मैं गारंटीड बोलता हूं आपका एग्जाम टू एंड हाफ आवर्स के अंदर खत्म हो जाएगा और पूरे हंड्रेड marks आप स्कोर कर पाओगे। आउटस्टैंडिंग आएगा आपके मार्कशीट में अगर आप उसी के अकॉर्डिंग चलते हो तो। मैंने आप सभी बच्चों के लिए देखो, अब यहां पे तीन तरीके के बच्चे हैं। एक वो स्टूडेंट है जो स्टार्टिंग से है, उस बच्चे को कोई डरने की जरूरत नहीं है, पढ़ रहे हो कोई दिक्कत नहीं। एक वो बच्चा है जो कि अभी नाउ या उसने स्टडी नहीं किया और बड़ा परेशान है, यार कैसे करूं क्या करूं, पेपर भी आ रहा है, फेस्टिवल भी आ रहा है। तो जो बच्चे अभी इस वीडियो को देख रहे होंगे फर्स्ट टाइम पे, इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, तो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना बनता ही है। और साथ के साथ उन सभी बच्चों को मैं बोलना चाहूंगा, आप यूट्यूब छोड़ दीजिए, आप यूट्यूब से नहीं कर पाएंगे पूरा सिलेबस। जो बच्चा स्टार्टिंग से, मैं गारंटी ले रहा हूं, आप कहीं भी पैसा मत खर्चिए, पूरा हो जाएगा। दोनों बातें बता रहा हूं और मैं ये प्रैक्टिकली बता रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैंने हवा में बातें की है। जो बच्चा स्टार्टिंग से है वो यूट्यूब से सब कुछ कर सकता है, जो मेरे से जुड़ा हुआ है स्टार्टिंग से। जो बच्चा अभी आया है और सोचे मैं कर लूंगा, हमारे मन में पता है क्या सबसे बड़ी नाकामयाबी, यार मैं तो दो घंटे पढ़ के कर लेता हूँ, यार मैं तो एक बार आठ घंटे में कर लूंगा, एक दिन में एक चैप्टर कर लूंगा, तीन दिन में तीन चैप्टर कर लूंगा, और जब टाइम आता है तो बोलता है यार कुछ नहीं कर पाया मैं। तो सबसे पहले अपने दिमाग से एक मिथ्य, एक भ्रम निकाल दो कि भैया हम इस सिलेबस को बहुत जल्दी कर लेंगे या एग्जाम टाइम पे कर लेंगे हम। अब बहुत सारे बच्चों का पता है क्या है, सर मैं जॉब भी करता हूं तो कैसे करूंगा। भाई वाई आर यू, आप क्यों अपने आप को बेवकूफ बना रहे हो? जॉब दुनिया कर रही है, आप अकेले नहीं हो, समझो उस बात को। अगर आपको पैसे कमाने हैं, करियर बनाने हैं, तो यू हैव टू अर्न और यू हैव टू लर्न, दोनों चीजें साथ करना पड़ेगा। इसी को तो स्ट्रगल बोलते हैं। कुछ बच्चे कहते हैं सर टाइम नहीं मिलता, कुछ बच्चे बोलते हैं सर फीस की दिक्कत है ये। अरे भैया ये रोना बंद करो, रजिस्टर उठाओ, पेन उठाओ, सारी फैसिलिटी आप पढ़ना चालू करो। मैं तो बहुत बच्चों को बोलता हूं, जो बच्चे आते भी हैं लाइव क्लास के अंदर, इतना बताता हूं उन बच्चों को, फिर भी काफी बच्चे क्या कहते हैं कैसे। तो अभी जो पढ़ना चाहते हैं तो भैया नाव जो है, मैं तो देखो अपने बारे में नहीं बोल रहा, अपने आसपास आप ट्यूशन ज्वाइन कर लो जो बच्चा ना हुआ है, अगर पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है। नहीं तो मैंने बहुत बच्चे मेरे से रिक्वेस्ट करते हैं, तो मैंने एक कोर्स बना दिया है आ, आपका एग्जाम ओरिएंटेड। इसके अंदर मैंने क्या करा है, मैं सिंपल सी चीज बता देता हूं। मैंने सारे चैप्टर में स्टार लगा दिए, सारे के सारे चैप्टर में स्टार लगा दिए। जो बच्चा एकदम आलसी है ना, उस आलसी के हिसाब से कोर्स बनाया मैंने, सभी पे स्टार लगा दिए। जैसे कि देखो लीवरेज चैप्टर है, सारे टॉपिक वाइज चल रहे हैं, तीन घंटे में आपका एक लीवरेज चैप्टर खत्म, ईबीआईटी ईपीएस एनालिसिस आपका खत्म चार घंटे में, इसके बाद ये आपका सात घंटे में। तो टोटल जो है ना, मैंने आवरली और सारे शीट्स दे दिए मैंने अपने नोट्स में। आपका टोटल तीस घंटे में आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा, इंक्लूडिंग टेन ईयर क्वेश्चंस, इंक्लूडिंग आपके important questions. अगर तीस घंटे मेरी वीडियो को प्रॉपर तरीके से देखते हो तो दुनिया का कोई ताकत आपको फेल नहीं कर सकता। लेकिन देखने का मतलब नोट भी करोगे तो कंडीशन यही है। एक चैप्टर है फाइनली बचा हुआ जो कि मंडे स्टार्ट हो जाएगा क्लासेस के अंदर, और यूट्यूब वाले बच्चे जो स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं वो बिल्कुल भी ना घबराएं, मैं उनको पूरा सिलेबस होगा। लेकिन जो अभी ज्वाइन हुए वो बिल्कुल भी ये बिलीव ना करे कि पूरा सिलेबस उनका उसके अकॉर्डिंग हो जाए, क्योंकि आप कंफ्यूज रहोगे पहले क्या करना नहीं करना, बहुत सारी चीजें मिसमैच हो जाती है और बड़ी सारी दिक्कतें होती है। आप समझो चाहे ना समझो। मैंने कोर्स का प्राइस वैसे तो फोर डबल नाइन का है, लेकिन अभी फिलहाल आप इस कोर्स को फोर फोर नाइन में आप परचेज कर सकते हो। जिसको लेना है व्हाटएवर, जिसको लेना है भैया लीजिए, नहीं लेना है मत लीजिए, आपकी इच्छा है, आपकी जिंदगी, आपकी लाइफ है। मैं ज्यादा कोई बोलने वाला होता नहीं हूं।
बस मैं यही कहूँगा, ये टाइम दोबारा वापस नहीं आएगा आपके लाइफ का, वो फैसला आपको करना है। तो मैंने देखो आपके कहने पे 30 घंटे का कोर्स भी बना दिया, जिसको कोर्स से पढ़ना है कोर्स से पढ़ लीजिए, जो बच्चा स्टार्टिंग से पढ़ रहा है यूट्यूब से, जिसको नियर बाय कोचिंग मिल रहा है वहां से पढ़ लीजिए, लेकिन अपना वक्त मत खराब करिए। अगर आपने financial management नहीं पढ़ा तो आपको आगे चल के बड़ी दिक्कत होने वाली है। आपको मैंने सिंपल सिंपल सी चीजें बताई, आप ध्यान दोगे तो भैया मैंने जो यूनिट बता दिया ना आपको, ये देखो ये बताया सिंपल सा 30 नंबर का तो यही यूनिट है, 15 नंबर का हमारा ये अगले वाला यूनिट है, अगर देखा जाए तो 15 नंबर का कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, 15 नंबर का ये यूनिट है, तो 45 नंबर तो आपके दो यूनिट से ही आ रहे हैं सीधे सीधे। उसके बाद ये आपके 15 नंबर के, 60 नंबर के तो ऐसे ही मैंने बता दिया आपको कि आ जाएंगे। पहले दूसरे सीक्वेंसिंग याद रखिएगा। तो होपफुली आपको थोड़ा समझ में आया होगा, अंडरस्टैंड हुआ होगा कैसे कैसे पढ़ना है, तो उसी के अकॉर्डिंग पढ़िए, आपके लिए बेटर रहेगा। हाँ, जाते जाते मैं बोलूँगा कि भैया हमारे चैनल को सब्सक्राइब बहुत कम बच्चे करते हैं, बहुत कम बच्चे करते हैं। अब I don't know क्या मैं गलत बता रहा हूँ या मैं क्या पढ़ा समझ, लेकिन आपको अगर इससे बेनिफिट मिलता है ना, एटलीस्ट सब्सक्राइब करिए आप, ठीक है ना। उससे कुछ भी नहीं होता, मोटिवेशन में मुझे मिलता है, आपको मिलता है नहीं मिलता पता नहीं, लेकिन मुझे तो जरूर मिलता है मोटिवेशन के भैया इतने सब्सक्राइबर है मैं देखता हूँ। तो thank you so much, 60,000 family हो चुकी है हमारी और आगे भी हम बढ़ते रहेंगे, ग्रो, आप सभी का सपोर्ट रहा तो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। और मैंने आप लोगों के लिए मैक्सिमम से मैक्सिमम जो इजी से इजी हो पाए वो मैंने करने की कोशिश करी है। अगर अगेन बेनिफिट मिलता है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, एक चीज बताना भूल गया कि जो मैं कोर्स करवा रहा हूं, मैंने 4 यूनिट प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग पढ़ाया था, वो भी इसके अंदर मैं फ्री ऑफ कॉस्ट में आप सभी को एग्जाम ओरिएंटेड बैच में दे दूंगा, उसके कोई चार्जेस नहीं है। यानी 2 सब्जेक्ट हो गए आपके एक तरीके से उसी प्राइस में 449 में। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।